आज मैं लाई हूँ आपके लिए मज़ेदार से gajrela की Recipe. देखें गाइस कितना ज़बरदस्त और yummy लग रहा है। चलें बनाना स्टार्ट करते हैं मज़ेदार सा gajrela. आधे किलो मैंने गाजरें लिए हैं, इनको मैंने ऐसे कद्दूकश कर लिया बारीक वाला। मैंने आधा पाव से थोड़े कम चावल लिए, इनको पीस लिया है मैंने, बहुत बारीक नहीं करा है। ये देखें इस तरह से बहुत बारीक नहीं करना है चावलों को। एक प्याली मैंने चीनी ली है, थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट लिए हैं। दूध लिया है मैंने तकरीबन ढाई किलो दूध है। अच्छे से हम पहले इसको गर्म कर लेंगे दूध को। गाइस बहुत मज़े का बनता है और आजकल तो सीज़न है गाजरों का, ज़बरदस्त गाजरें आ रही हैं, आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसको gajrela को, बहुत मज़े का लगता है ये। सबसे पहले मैं इसमें चावल ऐड कर दूँगी। दूध हमारा गर्म हो चुका है। चावलों को हम थोड़ी सी देर पकाएंगे कि चावल हमारे आधे गल जाएं, उसके बाद हम गाजरें इसमें ऐड करेंगे। गाजरों को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है गलने में, इसलिए पहले हम चावलों को गला लेंगे। बहुत आसान तरीके से मैं आपको सिखा रही हूँ गाइस, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा, बहुत मज़े का, बहुत yummy बनता है। ये देखें बॉयल आना शुरू हो गया है। हम दस मिनट तक चावलों को इसको अच्छे से पकाएंगे। देखें पक रहे हैं ये चावल हमारे अधगले हो जाएं, फिर हम इसमें गाजरें ऐड कर देंगे। देखें चावल तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें गाजरें भी ऐड कर दूंगी जो हमने कद्दूकश करके रखी हुई हैं। इसको हम पकाएंगे, हमें इतनी देर पकाना है कि हमारी गाजरें भी गल जाएं और थोड़ा सा इसमें गाढ़ापन आ जाए। फिर हम इसमें चीनी भी ऐड कर देंगे। थोड़ी दरमियानी आंच पे आप इसको बनाइएगा, बहुत हल्के आंच पे नहीं, नहीं तो फिर ये पतला ही रहेगा। ये देखें थोड़ा सा गाढ़ापन भी इसमें आ रहा है। मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ, एक प्याली चीनी लिए, आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं। और एक चुटकी मैं इसमें नमक भी ऐड करूँगी, नमक से बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। एक चुटकी नमक डलेगा इसमें। ये देखें तो हमें अच्छे से पका लेना है कि हमारी गाजरें और चावल दोनों बिल्कुल सही से गल जाएं और एक हल्का सा इसमें गाढ़ापन आ जाए। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडा होके भी गाढ़ा हो जाता है। ये देखें अच्छे से पकना शुरू हो गया है ये। एक चुटकी मैंने नमक ऐड कर दिया इसमें। नमक से बहुत ज़बरदस्त टेस्ट हो जाता है, आप ज़रूर इसको डाल के देखिएगा नमक को। बस हम इसको दस से पंद्रह मिनट में और पकाऊंगी। थोड़ी सी आंच मैंने कम कर दी है, थोड़ा सा गाढ़ापन आ जाए फिर हम इसमें मेवे वगैरह डालेंगे। बहुत झटपट बन जाता है, बहुत ज़बरदस्त लगता है। ये देखें गाढ़ापन आ गया है। ये मैंने एक पाव कलाकंद ली है, ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल दें। ये मेवे भी मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। कलाकंद से बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है। बस हमें मेल्ट करनी कलाकंद, बिल्कुल तैयार हो गया है ये। मैं सर्व करके दिखाती हूँ आपको, डिश आउट करूँगी मैं इसको। इतना ज़बरदस्त, इतना yummy बना है ये। ये ठंडा होके थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। बस अब हमें चूल्हा बंद कर देना है। बिल्कुल रेडी हो चुका है ये।
आप ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरी Recipe अगर पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी Recipe आपको कैसी लगी। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।